हेलो व्यूअर्स, मैं doctor Shashi Kala Yadav, associate professor of home science, government college for women Hisar. आज के टॉपिक है Protein Energy Malnutrition, यानी कि प्रोटीन ऊर्जा कुपोषण। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि प्रोटीन और ऊर्जा दो महत्वपूर्ण पौष्टिक तत्व हैं और ये हमारे शरीर के विकास के लिए, वृद्धि के लिए, बीमारियों से लड़ने के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण रोल अदा करते हैं। तो इनकी कमी से होने वाले कुपोषण के बारे में आज हम डिस्कस करेंगे। इस वीडियो के जो मेन ऑब्जेक्टिव्स हैं वो इस प्रकार से हैं, यानी कि सबसे पहले Protein Energy Malnutrition के बारे में समझना कि ये क्या कारण है इसका, क्या इसके लक्षण हैं और किस प्रकार से इस बीमारी से बचा जा सकता है। ये चार ऑब्जेक्टिव्स हैं जो कि आज हम इस वीडियो के अंदर कवर करेंगे। सबसे पहले हमें Protein Energy Malnutrition क्या है इसके बारे में जानना है। सबसे पहले हम बात करते हैं Protein Energy Malnutrition या प्रोटीन कैलोरी Malnutrition, जो कि एक प्रकार के कुपोषण का प्रकार है, जो कि प्रोटीन और कैलोरी दो पौष्टिक तत्वों के कम मात्रा में लेने के कारण से होता है। आप सभी को पता है कि प्रोटीन का जो कार्य है हमारे शरीर के अंदर, वो शरीर का निर्माण करने का, हमारे शरीर के अंदर तंतुओं का पुनर्निर्माण करने का, इसके साथ-साथ अनेक एंजाइम्स और हार्मोन्स का निर्माण करना, रोग निरोधक क्षमता का बनाने के लिए, यानी कि बहुत सारे रोल प्रोटीन हमारे शरीर में अदा करता है। उसी के साथ-साथ ऊर्जा भी हमारे शरीर को कार्य करने की क्षमता प्रदान करती है और बहुत सारे रोल हमारे शरीर के अंदर प्ले करती है। तो अगर इन दोनों पौष्टिक तत्वों की कमी हो जाती है तो उसको Protein Energy Malnutrition कहते हैं। और ये एक भारत के अंदर प्राइमरी न्यूट्रिशनल प्रॉब्लम है, यानी कि बहुत ही बड़ी समस्या है ये। और इसका जो मेन कारण है वो फूड गैप है, यानी कि जितनी मात्रा में इन दोनों पौष्टिक तत्वों की शरीर को आवश्यकता होती है उससे कम मात्रा में ये पौष्टिक तत्व ग्रहण किए जाते हैं। और बच्चों के अंदर जो मृत्यु दर है उसका भी एक बहुत बड़ा कारण ये प्रोटीन ऊर्जा कुपोषण है। सबसे पहले हम बात करते हैं कि न्यूट्रिशनल प्रॉब्लम्स के प्रकार। न्यूट्रिशनल प्रॉब्लम्स जो है वो कुपोषण के कारण से होती हैं। कुपोषण का मतलब है कि ज़रूरत से ज़्यादा मात्रा में एक या एक से ज़्यादा पौष्टिक तत्वों का ग्रहण करना या ज़रूरत से कम मात्रा में, यानी कि दोनों ही अवस्थाओं में, यानी कि हम भोजन में पौष्टिक तत्व तो कम मात्रा में ग्रहण कर रहे हैं तब भी वो हमारे शरीर के लिए नुकसानदायक है, जिनकी कमी से बीमारियाँ होती हैं, और अगर ज़्यादा मात्रा में पौष्टिक तत्व ग्रहण कर रहे हैं तब भी वो हमारे शरीर के लिए नुकसानदायक है। तो अगर हम पौष्टिक तत्व कम मात्रा में ग्रहण करते हैं तो उसको अंडर न्यूट्रिशन कहा जाता है, और अगर ज़्यादा मात्रा में ग्रहण करते हैं तो उसको ओवर न्यूट्रिशन कहा जाता है। और protein energy malnutrition under nutrition का एक प्रकार है। इस स्लाइड के अंदर ये दिखाया गया है कि जो न्यूट्रिशनल प्रॉब्लम्स हैं उनको हम चार हिस्सों में डिवाइड कर सकते हैं। पहली जो न्यूट्रिशनल प्रॉब्लम है जिसको कि Protein Energy Malnutrition कहते हैं, ये मैक्रोन्यूट्रिएंट की डेफिशिएंसी के कारण से है, जिसके कारण से क्वाशियोरकर, मरास्मस और मरास्मिक क्वाशियोरकर ये तीन प्रकार की बीमारियाँ होती हैं। दूसरे प्रकार है माइक्रोन्यूट्रिएंट डेफिशिएंसी, यानी कि जो सूक्ष्म पौष्टिक तत्व हैं जिनकी मात्रा हमारे शरीर को कम मात्रा में ज़रूरत होती है, उनको हम सूक्ष्म पौष्टिक तत्व कहते हैं। इसके अंदर विटामिन्स और खनिज लवण आते हैं। इनकी कमी के कारण से vitamin A deficiency, beriberi, scurvy, rickets, anaemia और आयोडीन डेफिशिएंसी डिसऑर्डर इत्यादि हैं। नेक्स्ट है क्रॉनिक डिजीजेस जो कि ओवर न्यूट्रिशन के कारण से होती हैं। Obesity, diabetes, heart diseases, hypertension इसके उदाहरण हैं। और नेक्स्ट है ईटिंग डिसऑर्डर्स, एनोरेक्सिया नर्वोसा और बुलिमिया नर्वोसा। नेक्स्ट बात करते हैं हम एपिडेमियोलॉजी की। Protein Energy Malnutrition के कारण से अगर हम ग्लोबल सिनेरियो की बात करें, यानी कि वर्ल्ड वाइड बात करते हैं, तो ये हम विकसित देशों के अंदर बहुत ही ज़्यादा Protein Energy Malnutrition के prevalence है। और इसको आमतौर पर यह कहा जाता है कि ये बीमारी एक विशियस साइकिल के रूप में चलती है, माँ के गर्भ से लेकर के और टॉम्ब तक, यानी कि मृत्यु तक व्यक्ति इस बीमारी से पीड़ित रहता है। Protein Energy Malnutrition के कारण से पूरे संसार में हर चौथा बच्चा इससे पीड़ित है और लगभग 50% से ज़्यादा 4 साल तक के बच्चे इससे प्रभावित होते हैं। अगर हम भारत के परिप्रेक्ष्य के अंदर बात करें तो जो चाइल्डहुड मालन्यूट्रिशन है, जिसके कारण से लगभग 35% मृत्यु जो है वो 5 साल से कम उम्र के बच्चों में होती है, वो Protein Energy Malnutrition के कारण से होती है।
जीवन काल के जो पहले छः महीने हैं, उनके अंदर आमतौर पर ज़्यादातर बच्चे ब्रेस्ट फ़ीड किए जाते हैं और उनमें से भी 20 से 30 प्रतिशत पहले से ही मालनरिश्ड होते हैं, यानी कि लो बर्थ वेट के कारण से और स्तनपान की, यानी कि दूध का सही मात्रा में स्रावित नहीं होने के कारण से मालनरिश्ड पाए जाते हैं। और 18 से 23 महीने की उम्र के बच्चे जो हैं, इसमें जो स्तनपान की के बाद की अवस्था है, जिसको कि हम वीनिंग स्टेज कहा जाता है, उसमें लगभग 30 प्रतिशत बच्चों के अंदर जो वृद्धि दर है, वो सीवियरली प्रभावित होती है, जिसको कि सीवियर स्टंटिंग बोल, स्टंटेड बोलते हैं, और जो अंडरवेट हैं वो वन फिफ्थ बच्चे अंडरवेट पाए जाते हैं, यानी कि उनका जो शरीर, शारीरिक भार है वो कम होता है। अगर रिस्क फैक्टर्स की बात करें कि किन कारणों के से ये Protein Energy Malnutrition होता है, तो सबसे पहला फैक्टर है लो बर्थ वेट। अगर कोई बच्चा का जो जन्म के समय जो वजन है वो कम है या मल्टीपल बर्थ है, जैसे कि दो या तीन बच्चे जो बच्चे पैदा होते हैं तो उस अवस्था में भी बच्चे का जो शारीरिक भार है वो कम होता है, या बच्चों के बीच का जो स्पेस है वो कम है, यानी कि बहुत कम समय के बाद दूसरा बच्चा पैदा हो जाता है, उनका एज डिफरेंस बहुत कम है, तो उसके कारण से भी बच्चे का जो Protein Energy Malnutrition से पीड़ित हो जाता है, या बच्चे की स्तनपान जो है वो बहुत कम उम्र में छुड़वा दिया जाता है, या उसको बहुत लेट या बहुत जल्दी वीनिंग कराई जाती है, क्योंकि अगर जल्दी से वीनिंग कराते हैं तो उस अवस्था में भी बच्चा ऊपरी खुराक को सही प्रकार से पचा नहीं पाता और वो डायरिया का शिकार हो जाता है, जिसके कारण से Protein Energy Malnutrition का पीड़ित हो जाता है, या बहुत लेट अवस्था में उसको वीनिंग कराई जाती है तो उस अवस्था में भी उसको Protein Energy Malnutrition की समस्या आ जाती है। अगर बच्चे को बार बार इन्फेक्शन हो रहे हैं या उसके पेरेंट्स इलिटरेट हैं और गरीब हैं, इलिटरेसी भी एक बहुत बड़ा कारण है, क्योंकि जो व्यक्ति अनपढ़ हैं उनको सही पोषण का ज्ञान नहीं होने के कारण से, सही प्रकार से हाइजीनिक कंडीशंस नहीं मेंटेन करने के कारण से और सही प्रकार से भोजन को नहीं पकाने के कारण से काफ़ी पौष्टिक तत्व नष्ट हो जाते हैं, जिसके कारण से बच्चे को सही प्रकार से पोषण नहीं मिल पाता। और गरीबी के कारण से माँ बाप जो दूध, अंडा, मीट, मच्छी वगैरह जिनके अंदर प्रोटीन भरपूर मात्रा में होता है और बढ़िया क्वालिटी का प्रोटीन होता है, वो बच्चे को नहीं दे पाते हैं, जिसके कारण से बच्चा कुपोषण का शिकार हो जाता है। इसके साथ साथ सेकेंडरी कारक भी हैं, जैसे कि माल अब्जॉर्प्शन, यानी कि अगर बच्चा डायरिया से पीड़ित है या कोई और समस्या से पीड़ित है तो उसके कारण से जो पौष्टिक तत्व हैं वो अवशोषित नहीं हो पाते, यानी कि बच्चे के शरीर को वो पौष्टिक तत्व नहीं मिल पाते, जिसके कारण से वो कुपोषण का शिकार हो जाता है। अगर हम Protein Energy Malnutrition की बात करें तो इसके कारण से तीन बीमारियाँ होती हैं, क्वाशियोरकर, मरास्मस और मरास्मिक क्वाशियोरकर। अगर इसका सीक्वेंस बात करें कि किस प्रकार से बीमारी होती है, तो बच्चे के बर्थ के बाद उसको एक्सक्लूसिव ब्रेस्ट फीडिंग कराई जाती है और ब्रेस्ट फीडिंग अगर करवाने के बाद में बच्चे को एकदम से अब्रप्ट अर्ली वीनिंग कराई जाती है। वीनिंग का मतलब होता है स्तन त्याज्य, यानी कि ऊपरी खुराक देना शुरू करना बच्चे को स्तनपान के बाद में। और उस दौरान अगर बच्चे को जो भोजन दिया जा रहा है उसमें पानी काफ़ी मात्रा में मिलाया जा रहा है और अनहाइजीनिक कंडीशंस के अंदर वो फॉर्मूला तैयार किया जा रहा है, जो भोजन दिया जा रहा है वो दिया जा रहा है, तो उसके कारण से उसको बार बार इन्फेक्शंस होने लग जाते हैं और इन्फेक्शन के कारण से उसका सही प्रकार से पोषण जो भोजन दिया जा रहा है वो भी नहीं पचता है और जिसके कारण से बच्चा मरास्मस या मरास्मिस क्वाशियोरकर का शिकार हो जाता है। अगर हम बात करें नेक्स्ट दूसरी तरफ, अगर उसको लेट ग्रेजुअल वीनिंग करी जाती है, यानी कि लंबे समय तक बच्चे को ब्रेस्ट फीडिंग कराई जाती है, तो बच्चे को ऊपरी खुराक नहीं देने के कारण से, क्योंकि माँ के दूध से छः महीने के बाद में बच्चे की ज़रूरतें पूरी नहीं हो पाती और जब वीनिंग कराई जाती है तो उस समय उसको स्टार्ची भोजन दिया जाता है, जैसे कि उबले हुए आलू, साबूदाना, केला इत्यादि। इस तरह के भोजन देने से स्टार्ची भोजन के कारण से बच्चे का पेट तो बढ़ जाता है, यानी कि ऊर्जा तो मिल जाती है, लेकिन प्रोटीन भरपूर मात्रा में नहीं मिल पाता और उसके साथ साथ हाइजीनिक कंडीशंस नहीं मेंटेन करने के कारण से बच्चे के अंदर इन्फेक्शन का शिकार हो जाता है, डायरिया का शिकार हो जाता है और जिसको कि प्रोटीन की कमी के कारण से वो बच्चा क्वाशियोरकर से पीड़ित हो जाता है। तो नेक्स्ट बात आती है कि किस प्रकार से हम पता करें कि कोई बच्चा Protein Energy कुपोषण से शिकार है, का शिकार है या नहीं। तो इसके लिए गोमेज ने क्लासिफिकेशन दिया है वेट फॉर एज के हिसाब से, यानी कि बच्चे का इसमें हम वेट लेते हैं और उसी वेट के एज के नॉर्मल बच्चे के वेट से उसको कंपेयर किया जाता है। इसमें वेट फॉर एज का जो फार्मूला है, इसमें weight of the child divided by weight of the normal child of same age multiply by hundred. इस प्रकार से हम इसकी वेट फॉर एज परसेंटेज निकालते हैं और उसको क्लासिफिकेशन दिया गया है। अगर बच्चे का वेट फॉर एज नब्बे से 110 प्रतिशत के बीच है तो उसको नॉर्मल न्यूट्रिशन स्टेटस में काउंट किया जाता है कि यानी कि बच्चा स्वस्थ है, वो Protein Energy Malnutrition से पीड़ित नहीं है। अगर बच्चे का वेट फॉर एज 75 से 89 प्रतिशत के बीच है, यानी कि वो फर्स्ट डिग्री माल न्यूट्रिशन से पीड़ित है, यानी कि माइल्ड माल न्यूट्रिशन है। अगर बच्चे का वेट फॉर एज 60 से 74 परसेंट के बीच है तो वो मॉडरेट माल न्यूट्रिशन यानी कि सेकेंड डिग्री कुपोषण का शिकार है। तो इस प्रकार से हम गोमेज क्लासिफिकेशन के माध्यम से बच्चे का पता लगा सकते हैं कि वो Protein Energy Malnutrition से पीड़ित है या नहीं। नेक्स्ट हम बात करते हैं causes और फैक्टर्स, यानी कि कौन-कौन से कारक हैं और जिनके कारण से कि Protein Energy Malnutrition होता है। तो सबसे पहले इनएडिक्वेट इंटेक ऑफ फूड, यानी कि भोजन की कम मात्रा में ग्रहण करना, डायरिया का शिकार होना, रेस्पिरेटरी इन्फेक्शंस का होना, मीजल्स, इंटेस्टाइनल वॉर्म्स यानी कि आंतों में कीड़ों का होना, इन्फेंट्स और प्रीस्कूलर्स यानी कि जो एज है वो भी एक कारक है। इसके साथ साथ कुछ कंट्रीब्यूटरी फैक्टर्स हैं जो कि इस बीमारी को बढ़ावा देने का काम करते हैं। इसमें पुअर इन्वायरमेंटल हाइजीन यानी कि स्वस्थ वातावरण नहीं होने के कारण से बच्चे की जो हैबिट होती है हर चीज़ को मुंह में लेना, जब चाहे वो खिलौने हैं या कोई और वस्तु है, और जिसके कारण से वो बच्चा इन्फेक्शन का शिकार हो जाता है। लार्ज फैमिली साइज, बड़े परिवारों के अंदर भी बच्चे की सही प्रकार से देखभाल नहीं हो पाती है। पुअर मैटरनल हेल्थ यानी कि जो माँ है वो अगर कमज़ोर है तो बच्चा भी कमज़ोर पैदा होता है। अगर कोई माँ स्तनपान नहीं कर पा पाती है या बहुत जल्दी स्तनपान छुड़वा दिया जाता है, उसके कारण से भी बच्चा कुपोषण का शिकार हो जाता है। या लंबे समय तक बच्चे को स्तनपान कराया जा रहा है, ऊपरी खुराक बहुत देर से शुरू की जाती है, तो भी माँ के दूध से बच्चे की आवश्यकताएं पूरी नहीं हो पाती हैं। या बच्चे को जो दूध दिया जा रहा है, गाय का दूध, उसके अंदर पानी मिला करके दिया जा रहा है। ये सब कुछ कंट्रीब्यूटरी फैक्टर्स हैं जिनके कारण से बच्चा Protein Energy Malnutrition का शिकार हो सकता है।
अब हम बात करते हैं क्वाशियोरकर की। क्वाशियोरकर एक बहुत ही कॉमन और पाई जाने वाली न्यूट्रिशनल डेफिशिएंसी डिसऑर्डर है विकसित देशों के अंदर, और इस आमतौर पर ये प्रोटीन की कमी के कारण से होता है। एक साल से पाँच साल के बच्चों में ज़्यादातर होता है। क्वाशियोरकर को ये कहा जाता है कि ये वह रोग है जो दूसरे बच्चे के पैदा होने पर पहले बच्चे को हो जाता है, यानी कि जब माँ स्तनपान कर, करने वाले एक बच्चे के रहते हुए दूसरे को बच्चे को जन्म देती है तो दोनों बच्चों के लिए पर्याप्त मात्रा में दूध उपलब्ध नहीं हो पाता, तब दूध की कमी के कारण से बच्चे को प्रोटीन की कमी हो जाती है। जब बच्चे का दूध छुड़वाया जाता है तब उसे दूध के स्थान पर कार्बोज युक्त आहार देना, जैसे कि साबूदाना है, दलिया है, खिचड़ी है, केला है, इस प्रकार के भोजन ज़्यादा दिए जाते हैं, जिससे कि बच्चे के अंदर प्रोटीन की कमी हो जाती है। और क्वाशियोरकर में बच्चे को मिलने वाली प्रोटीन की मात्रा और उसकी पौष्टिकता में कमी आ जाती है, किंतु ऊर्जा की मात्रा पर्याप्त रूप से बच्चे को मिलती है। और आमतौर पर जो गरीब परिवारों के बच्चे हैं वो इस बीमारी से ग्रस्त हो जाते हैं। जैसा कि इस डायग्राम में दिखाया गया है कि बच्चे का जो फिजिकल स्ट्रक्चर है उसमें बदलाव आ जाता है, पेट का आकार बढ़ जाता है जिसको कि पोट बेली कहते हैं, और बच्चे का जो चेहरा है वो बिल्कुल गोल हो जाता है और बाल भी रूखे और उनका कलर भी चेंज हो जाता है। मरास्मस की अगर हम बात करें तो दूसरी बीमारी है, ये सीवियर फॉर्म है माल न्यूट्रिशन की, जिसमें कि क्रॉनिक वेस्टेज होती है वसा की, मसल्स की और दूसरे टिश्यूज की शरीर के अंदर। माल न्यूट्रिशन जो है वो प्रोटीन और ऊर्जा दोनों की कमी के कारण से होता है। इसके अंदर जो न्यूट्रिशन की कमी है वो लंबे समय तक रहती है और कुछ विटामिन्स की भी शरीर में कमी आ जाती है। और मरास्मस जो है वो एक मोस्ट सीरियस फॉर्म है Protein Energy Malnutrition की। जैसा कि इस पिक्चर के अंदर दिखाया गया है कि बच्चा एकदम से शरीर हड्डियों का ढांचा दिखाई देने लग जाता है, उसकी पसलियाँ बिल्कुल दिखाई दे रही हैं, यानी कि बहुत ही कमज़ोर बच्चा हो जाता है। तीसरा प्रकार है मरास्मिक क्वाशियोरकर। इसके अंदर प्रोटीन और एनर्जी दोनों की कमी होने के कारण बच्चे के अंदर मरास्मस और क्वाशियोरकर दोनों के लक्षण दिखाई देते हैं। अगर हम इस डायग्राम के अंदर, बच्चे की पिक्चर के अंदर देखें तो बच्चे का जो पेट है वो पोट बेली है, लेकिन जो पसलियाँ हैं वो दिखाई देने लग रही हैं, यानी कि दोनों मरास्मस और क्वाशियोरकर दोनों के लक्षण बच्चे के अंदर दिखाई दे रहे हैं। इसमें सीवियर टिश्यू वेस्टिंग होती है, बच्चे में डिहाइड्रेशन होता है, जो सबकुटेनियस वसा है उसका भी लॉस होता है, बच्चा बिल्कुल लेथार्जिक हो जाता है और बच्चे का जो वृद्धि दर है उसमें भी कमी आ जाती है। अगर हम Protein Energy Malnutrition के जो दो प्रकार हैं, क्वाशियरकर और उन मरास्मस, उनके डिफरेंसेस की बात करें तो क्वाशियरकर के अंदर एक्यूट इलनेस है, infection, measles, age, trauma, sepsis, ये कुछ कारण हैं क्वाशियरकर के। जबकि मरास्मस के अंदर सीवियर प्रोलॉन्ग्ड स्टारवेशन यानी कि लंबे समय तक प्रोटीन और एनर्जी की कमी होना या क्रॉनिक या रीअकरिंग इन्फेक्शंस के कारण से हो सकता है। क्वाशियरकर सिर्फ प्रोटीन की कमी से होता है, यानी कि मेन जो न्यूट्रिशन है, न्यूट्रिएंट है जिसकी कमी होती है वो प्रोटीन है, लेकिन मरास्मस में प्रोटीन और कैलोरी दोनों पौष्टिक तत्वों की कमी पाई जाती है। क्वाशियरकर 18 महीने से 3 साल के बच्चों में ज़्यादातर होता है, जबकि मरास्मस 6 महीने से 2 साल के बच्चों में आमतौर पर होता है। क्वाशियरकर में की जो ऑनसेट है वो बहुत ही रैपिड और एक्यूट है, जबकि मरास्मस का ऑनसेट बहुत ही क्रॉनिक और स्लो है। क्वाशियरकर के अंदर वज़न की जो कमी है, शारीरिक भार में जो गिरावट आती है वो बहुत कम होती है, क्योंकि इसके अंदर बच्चे के शरीर में पानी जमा हो जाता है जिससे कि उसका वज़न कम नहीं होता है। लेकिन मरास्मस के अंदर बच्चे का वज़न बहुत ज़्यादा 40% तक कम हो जाता है। क्वाशियरकर के अंदर मॉर्टलिटी की दर जो है वो बहुत ज़्यादा होती है, हाई मॉर्टलिटी है, लेकिन मरास्मस के अंदर जो मृत्यु दर है वो कम है, जब तक कि और दूसरी बीमारियाँ साथ में बच्चे को ना हों। अगर हम क्लिनिकल फीचर्स को कंपेयर करें मरास्मस और क्वाशियरकर के, तो क्वाशियरकर के अंदर जो लक्षण हैं वो तीन प्रकार के लक्षण दिखाई देते हैं, यानी कि स्थिर लक्षण, सामान्य लक्षण और आकस्मिक लक्षण। स्थिर लक्षणों के अंदर बच्चे का एडिमा आता है, वृद्धि दर में कमी, मांसपेशियों में कमी और मानसिक परिवर्तन, ये कुछ हैं जो कि स्थिर लक्षणों के अंदर आते हैं। एडिमा, पोट बेली और स्वॉलन लेग्स, ये ऐसे लक्षण हैं जो कि बच्चे के अंदर क्लियरली दिखाई देते हैं। पिछली स्लाइड के अंदर हमने दिखाया था कि बच्चे का जो पेट है वो बिल्कुल बाहर की तरफ निकला हुआ है, जिसको कि पोट बेली कहते हैं, और जो फेस है वो बिल्कुल मून आकार का हो जाता है और पैरों में स्वेलिंग आ जाती है।
बच्चे की जो वृद्धि दर है उसमें भी कमी आती है, माइल्ड से मॉडरेट। और बच्चे का वज़न जो है वो बहुत ज़्यादा कम नहीं होता, क्योंकि बच्चा ओडिमा से पीड़ित होने के कारण से बच्चे के शरीर में पानी का जमाव हो जाता है, तो भार बच्चे का कम नहीं होता, लेकिन बच्चे का जो सबकुटेनियस वसा है उसमें कमी आ जाती है। मांसपेशियों में स्वेलिंग आ जाती है पानी जमा होने के कारण से, मसल एट्रोफी है, मसल्स भी कमज़ोर हो जाती हैं। बच्चे का चेहरा मून के आकार का हो जाता है और त्वचा सूखी और फ्लैकी हो जाती है, खुरदरी त्वचा हो जाती है। उसके साथ साथ जो त्वचा है उसमें क्रैक्स आने शुरू हो जाते हैं। कई स्थानों से ऐसे लगता है कि जैसे जली हुई त्वचा है, त्वचा के डीपिगमेंटेशन हो जाती है और फटने लग जाती है, जिसको कि क्रैकिंग कहते हैं। इसके साथ साथ बच्चे का जो बाल हैं वो भी बिल्कुल पतले, शुष्क, सख्त, ऊपर को उठे हुए, कांतिहीन और भूरे रंग के हो जाते हैं और बाल झड़ने लग जाते हैं। बच्चे के मानसिक परिवर्तन भी आते हैं, बच्चा चिड़चिड़ा हो जाता है, हर समय रोता रहता है, आसपास के जो वातावरण उसमें कोई दिलचस्पी नहीं दिखाता है, बच्चे को भूख भी नहीं लगती है, बच्चे में सामान्य कमजोरी दिखाई देती है और उसका जो मानसिक विकास है वो भी रुक जाता है। बच्चा एनीमिया, डायरिया और इन्फेक्शन इन सभी से पीड़ित हो जाता है। नेक्स्ट हम बात करते हैं मरासमस की। मरासमस जिसको कि हम सूखा रोग भी कहते हैं, इसके अंदर बच्चे का वो अडीमा नहीं होता है, उसका वजन जो है वो काफ़ी मात्रा में कमी आ जाती है, यानी कि चालीस प्रतिशत तक भार में कमी आ जाती है। जो वृद्धि है, शारीरिक वृद्धि, वो भी काफ़ी कम हो जाती है। उसके साथ साथ उसकी जो मसल्स हैं उसमें भी काफ़ी लॉस होता है, सीवियर इमेसिएशन बोलते हैं, और सीवियर सबकुटेनियस वसा जो है उसमें भी काफ़ी कमी आ जाती है। उसके साथ साथ उसका जो मसल्स एट्रोफी हो जाती है, बच्चे का जो चेहरा है वो बिल्कुल रिंकल्स वाला हो जाता है, जिसको कि घूरता हुआ और आंखें जो हैं वो बाहर की तरफ निकली होती हैं, तो बच्चे का चेहरा बिल्कुल बुजुर्ग जैसा और आंखें घूरती भी हो जाती हैं। स्किन के अंदर कोई बदलाव नहीं आते हैं, लेकिन बालों के अंदर कम कमजोरी आ जाती है, बच्चे के बाल जो है वो कमज़ोर हो जाते हैं और जो यकृत या लीवर है उसका साइज़ थोड़ा सा बढ़ जाता है, जबकि क्वाशियोरकर में लीवर का साइज़ ज़्यादा बढ़ता है, फैटी लीवर होता है। मरासमस में भी बच्चा एनीमिया, डायरिया और इन्फेक्शन से पीड़ित होता है। नेक्स्ट हम बात करते हैं prevention की, कि किस प्रकार से Protein Energy Malnutrition से बच्चे को बचाया जा सकता है। तो सबसे पहले बच्चा डायरिया से पीड़ित होता है तो शरीर में पानी की कमी आ जाती है, तो ओरल रिहाइड्रेशन के द्वारा जो डिहाइड्रेशन बच्चे में हो गई है उसको पूरा करना। उसके साथ साथ एक्सक्लूसिव ब्रेस्ट फीडिंग छः महीने तक बच्चे को देना और उसके बाद में सही प्रकार से सप्लीमेंट्री फूड्स बच्चे के आहार में देना ब्रेस्ट फीडिंग के साथ साथ, यानी कि छः महीने तक बच्चे को कोई ऊपरी खुराक नहीं देनी। उसके बाद में बच्चे को स्तनपान के साथ साथ सही प्रकार से ऊपरी खुराक का उसके आहार में सम्मिलित करना, इम्यूनाइजेशन बच्चे की सही प्रकार से करवाना, न्यूट्रिशनल सप्लीमेंट्स बच्चे को देना। अगर कोई बच्चा Protein Energy Malnutrition पे से पीड़ित होने के लक्षण दिखाई देते हैं तो उसको जितनी जल्दी हो सके उसको डायग्नोज करना और उसका ट्रीटमेंट करना, क्योंकि जितनी जल्दी डायग्नोस होएगा और उसका ट्रीटमेंट होएगा बच्चे के शरीर के ऊपर उतना ही उसका कम प्रभाव होगा। उसके साथ साथ प्रमोशन करना करेक्ट फीडिंग प्रैक्टिसेस का, क्योंकि आज के समय में अगर महिला को सही प्रकार से स्तनपान का ज्ञान नहीं है और किस प्रकार से उसको ऊपरी खुराक देनी है उनका ज्ञान नहीं होता है, तो अज्ञानतावश भी बच्चा कुपोषण का शिकार हो सकता है। फैमिली प्लानिंग और स्पेसिंग ऑफ बर्थ जो कि बहुत ही ज़रूरी है। अगर बच्चे दो बच्चों के बीच में कम उम्र का गैप होता है तो उससे भी बच्चा कुपोषण का शिकार हो जाता है, क्योंकि बच्चे को सही प्रकार से माँ का दूध नहीं मिलता और परिवार में बच्चे को सही केयर नहीं मिलती, जिसके कारण से वो कुपोषण का शिकार हो जाता है। पीरियोडिक सर्विलेंस भी बहुत ही ज़रूरी है, यानी कि समय समय पर बच्चे का जांच होती रहे और उसको स्टैंडर्ड चार्ट के साथ कंपेयर करके ये पता लगा सकते हैं कि बच्चे की जो नॉर्मल ग्रोथ है, वृद्धि और विकास है, वो सही प्रकार से हो रहा है या नहीं। अगर नहीं हो रहा है तो उसके कारकों का पता लगा करके बच्चे को सही आहार दे करके उनको ठीक किया जा सकता है। और न्यूट्रिशनल रिहेबिलिटेशन का मतलब है कि बच्चे को सही प्रकार से आहार देना। प्रोटीन रिच अगर भोजन की हम बात करें तो हमारे जितने भी पशुजन्य पदार्थ हैं, जैसे कि दूध, मांस, मछली, अंडा इत्यादि में भरपूर मात्रा में प्रोटीन पाया जाता है। इसके अलावा वनस्पति जगत से जैसे हमारे दालें, दालों के अंदर भी काफ़ी अच्छी मात्रा में प्रोटीन होता है और अनाज, दालों के अंदर लगभग 20 से 25 प्रतिशत तक प्रोटीन होता है। अगर अनाज और दालों के प्रोटीन को सम्मिलित करके हम बच्चे को देते हैं तो वो उसकी जो आवश्यक अमीनो अम्ल है उनकी कमी पूरी हो जाती है और बच्चे को सही पोषण मिल पाता है। ऊर्जा के से भरपूर जो भोजन है उसके अंदर हमारे गुड़, चीनी, शक्कर, शहद यानी कि मीठे पदार्थ हैं, उसके साथ साथ वसा जो कि एक सघन साधन है जो कि हमें घी, तेल इत्यादि से प्राप्त होती है। तो इन सभी भोजनों को बच्चे के आहार में शामिल करके हम प्रोटीन, ऊर्जा कुपोषण से बच्चे को बचा सकते हैं। आज के टॉपिक के अंदर इतना ही है। उम्मीद करती हूँ बच्चों आपको समझ आया होगा। अब हम बात करते हैं इस टॉपिक से कुछ बनने वाले कुछ मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस की, जैसे कि marasmus in kwashiorkor occurs in infants due to deficiency of which nutrients, यानी कि ये दोनों बीमारियाँ किन पौष्टिक तत्वों की कमी के कारण से होती हैं, प्रोटीन, विटामिन्स, मिनरल्स, वाटर। तो इसमें जो आंसर होगा वो protein. Kwashiorkor is characterized by the following except, यानी कि किस, कौन सा से जो लक्षण हैं क्वाशियोरकर के अंदर होते हैं कि किसके अलावा, तो इसके अंदर है gross underweight, oedema, depigmentation of skin and hair, fatty liver. तो इसका आंसर होगा ए, यानी कि बच्चे का जो वजन है वो बहुत ज़्यादा कम नहीं होता है। Treatment protocol for protein energy malnutrition begins with, इसका जो आंसर होगा वो डी होगा, replacement of fluid followed by gradual increase in high quality protein and energy in the diet. Next question है, marasmus disease is caused by the deficiency of which nutrients? Protein and calorie, vitamins, iron, calorie. तो मरास्मस जो है वो प्रोटीन और कैलोरी की कमी से होगा, तो आंसर is a. Next है शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चंस, जैसे कि define nutritional problems, what is PEM, causes of PEM, symptoms of kwashiorkor, prevention of protein energy malnutrition, causes of marasmus. Next है लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चंस, Write in detail about causes, symptoms and prevention of kwashiorkor disease, यानी कि आपको क्वाशियोरकर के बारे में उसके कारक, उसके लक्षण और उसको किस प्रकार से ठीक किया जाता है इसके बारे में विस्तार से लिखना है। इसी तरह से मरास्मस के बारे में उसके कारक, लक्षण और prevention के बारे में विस्तार से लिखना है। आपके फर्दर स्टडी के लिए कुछ रेफरेंसेस दिए गए हैं, जैसे कि मोदामी एंड राजगोपाल की बुक है fundamentals of foods and nutrition and diet therapy, Chakravarti and Chakravarti की text book of nutrition in health and disease और एम स्वामीनाथन की essentials of foods and nutrition. In books की मदद से आप इस टॉपिक को अच्छे से क्लियर कर सकते हैं, फर्दर स्टडी कर सकते हैं। उम्मीद करती हूँ आपको सभी सही प्रकार से समझ आया होगा। Good luck for exams and thanks a lot for watching the video.